नमस्कार दोस्तों आज हमारे पास एक वीडियो कुण की टीवी आई है रिपेर होने के लिए एलेटीवी है इसमें समयश्य सप्प्लाई की है यह सप्लाई है इसका जे छोटे मोटे पार्ट से वह जल चुके है और यह रिपेर होने वाले नहीं है तो हम इसमें लगाने वाल है यह वी कि तंबर की पिन पे लगेगा आप दोसरा वाला जो वाईर लेनेवाले हैं ब्रेट बल्या numerator का लिकने वाला है ऊप नगिने वाला है यह डियव आपको नजर आ रहा है नीचे वाला इह दिखें इस तरफ लगाना है दोस्तों उस तरफ मत लगा देना आप तो इस तरीके से आपको लगाना है इस तरीके से तो हम इसे कनेट कर लेते हैं इस तरीके से आयरन के मदद से तो दोस्ता हमने connect कर लिया है अब बारी आती है yellow वाले wire की तो ये जो लगा हुआ है इसे हटाना होगा इसके जो बीच वाला point है इस बीच वाले point पर हम लगाने वाले हैं तो इसे खोल लेते हैं खोल के हम अपको ये देखें दोस्तो इस तरीके करा है ये खटा लिया हम और य ये जो बीच वाला point है इस जगें लगा लेना है ये transformer का है supply वाला है तो इस जगें connect कर लेना है स्वालिंग कर देता है हम इस अच्छी तरीके से लगाना बिल्कुल आसान है दोस्तो वीडियो कोन में समस्च्छा एक तो ये वाली आती है दूसरी standby वाली आती है लेकिन सबसे जदा ही समस्च्छे ये वाली आती है तो ये बचा है wire black और green तो ब्लेक को आपको ये जो माइ तरीका होता है मैं आपको के लिए भी बाता हूं और कोई फेक वीडियो नहीं बनाता आपको जो भी है लाइव ही दिखाने वाला हो इसे यहां फिटिंग कर लियते हैं लगाने में इस बिल्कुल आसान है दोस्तों यह कंप्लेट हमने लगा दिया है अब टीवी को ओन करके द लगते हो और पुराने टेक्निशन तो वो तो जानते हैं नए टेक्निशन को दिक्कत आती है यह समझ चाती है तब तो इस तरीके से आप लगाना हो यह देखिए रेडबत्ती ओन हो गई है इसकी यह कंप्लेट चालू हो गई है विस्टेंडबाइस से रिलीज करते हैं इस है तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह किस तरह से चल रहा है ओके हो चुका है सेट उमीद करता हूं मेरे दीवी जानकारी अगर आपको सही रागिया तो प्लिस चैनल को सब्स्राइब एक लाइक कर दीजीगा मिलते है अगले वीडियो में नई वीडियो के साथ तो लिए लाग।